पिछले कुछ महीनों में Tata Motors को कर्व के साइज को छुपाने के लिए भारी कवरिंग के साथ टेस्टिंग करते हुए देखा गया है, लेकिन नई स्पाई शॉट्स में अब बॉडी शेल का कूप सिलहाउट दिखाई देता है। वहीं स्पाई शॉट्स में कर्व टेस्टिंग म्यूल से कुछ नई डिटेल्स का पता चलता है। ये उस नोच बैक साइज की पुष्टि करता है जो इस साल की शुरुआत में ऑटो एक्सपो में शोकेस किया गया था। हालाँकि इसकी राइवल एसयूवीज की तुलना में ढलान वाली रूफ इसे एक अनोखा लुक देती है। वहीं स्पाई शॉट से पता चलता है कि टेस्टिंग म्यूल में alloy wheels auto expo display वाहन से अलग दिए गए हैं। हालाँकि हो सकता है कि ये केवल टेस्टिंग उद्देश्य के लिए किया गया हो। इसके अलावा इस Coupe SUV में वही मस्कुलर लुक बरकरार रखा गया है जो ऑटो एक्सपो 2023 में कॉन्सेप्ट व्हीकल में दिखाया गया था। बात करूँ इसके इंटीरियर की तो इसमें टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील, नई इंफोटेनमेंट स्क्रीन और डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले देखने को मिलेंगे, जो पहले दिखाए गए कर्व कॉन्सेप्ट से इंस्पायर्ड हैं। और यही उम्मीद है कि कंपनी लॉन्च करने के बाद भी कर्व में इन एलिमेंट्स को बरकरार रखेगी। अगर बात करूँ Tata Curvv पावर ट्रेन की तो Tata Curvv के पावर ट्रेन के बारे में अभी तक कोई भी डिटेल सामने नहीं आई है, लेकिन स्पाई शॉट्स में वाहन नई टर्बो पेट्रोल यूनिट्स के साथ स्पॉट की गई थी और खबरों की माने तो कंपनी CNG पावर ट्रेन की टेस्टिंग भी साथ में कर रही है। तो इस हिसाब से हमें Tata Curvv electric, petrol, CNG और डीजल पावर ट्रेन ऑप्शंस में कंपनी इसे लॉन्च कर सकती है। यहाँ पर आपको बता दूँ कि Tata Motors द्वारा आधिकारिक तौर पर जारी किए गए डिजाइन स्केच में एक CNG बटन दिख रहा था, जिससे संकेत मिलता है कि कर्व को CNG पावर ट्रेन में भी कंपनी लॉन्च कर सकती है। हालाँकि कंपनी ने एक बात बड़ी क्लियर कर दी है कि सबसे पहले Curvv EV Launch होगी, उसके बाद ही आईसीई मॉडल लॉन्च किए जाएँगे। अब बात करते हैं Tata Curvv SUV की लॉन्च और इसके राइवल्स की, तो खबरों की माने तो इलेक्ट्रिक Curvv SUV 2024 की पहली छमाही के दौरान लॉन्च हो सकती है और इसके लॉन्च होने के तुरंत बाद ही आईसीई पावर ट्रेन लॉन्च किए जाएँगे। बात करूँ इसके राइवल्स की तो लॉन्च होने के बाद ये मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में एंट्री करेगी और Hyundai Creta, Kia Seltos, Maruti Grand Vitara, MG Exter, Skoda Kushaq और फोक्सवैगन टाइगुन से कॉम्पीट करेगी। अब बात करूँ इसकी संभावित कीमत की, हालाँकि कंपनी ने इसकी कीमत के बारे में अभी तक कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दी है, लेकिन खबरों की माने तो कंपनी Tata Curvv EV को 17 लाख रुपए से लेकर 23 लाख रुपए के बीच में लॉन्च कर सकती है। रही बात इसके आईसीई मॉडल की कीमत की तो कंपनी इसे साढ़े दस लाख रुपए से लेकर 18 लाख रुपए एक्स शोरूम कीमत पर Launch कर सकती है। तो गाइज ये थी Tata Curvv के बारे में लेटेस्ट न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड नाइट।